देव कारलेकर साथ हमारे साथ USA से जुड़ रहे हैं खास तोर से अमारिका ने जो एक प्रेस कांफरेंस करके वहाँ के राश्पती ने जो सफाई दी है उसके बाद लोग कितने मुतमाइन हैं लोग उससे कितने संतुष्ट हुए हैं उस प्रेस कांफरेंस से ये उनसे मैं खास तोर से जानना चाहता हूँ देव कारलेकर साथ इस समय तो विलें सिर्फ अमेरिका कोई देखा जा रहा है हलाकि मेरे रिस्पॉंडेंस क्या कहते हैं या हम लोग आगे देखेंगे कि कौन विलें है अगर कोई विलें है तो लेकिन वहाँ प्रेस कांफरेंस के बाद क्या एर क्लियर हो गई दिनेश जी सबसे पहले थैंक यू सो मच पूर इंवाइटिंग मी एट टीवी नाइन भारत वर्ष तीवी नाइन भारत वर्ष यह मुद्दा बढ़े अच्छी तरह इसे इसे लाइम लैट में लेके आ रहा है बढ़े अच्छे कन्वर्सेशन डिसक्शन्स हो रहे मैं देख रहा हम आपको पिछले दो दिन से तांक यू सो मुझ सो कीप अप दे गुड वर्क रही बात जो अफगानिस्तान में हुआ देखो हम 20 साल से यू येसे इस इन अफगानिस्तान हमने पिछले 20 साल में तीन ट्रिलियन से ज़ाधा अफगानिस्तान पे खर्च किये हमारे यू थ के दो हजार से तो जिसको जिगरा नहीं है लड़ना नहीं चाहते जिसको देश का पेट्रियोटिजम सुरोक्षा नहीं चाहते जो देश सिफ करप्षन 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 यह अब टाबाद के बाद यह बहुत जल्दी से समझ में आने लगा अमेरिका को यह करना गलत होगा as we being the big daddy of the world we are there as in when there is a democracy is at a stake हम अफगानिस्तान में गए थे because after 9-11 और पाकिस्तान में भी गए थे because अब अधाबाद में उसामा जी बड़े चैन से रह रहे थे तो we had a reason to go to Afghanistan and yes, Afghanistan is not a threat to और मरहम पट्टी अफगानिस्तान में क्यों की जा रही थी जहाँ घाव था वहाँ पर लगाया जाता ना मरहम यह तो पाली आ गया था कि अटाबाद में है जिसको विलन समझा जा रहा था तो फिर मरहम पट्टी अफगानिस्तान में So, long story short, हम कितना दिन और कितने साल और उनका अपने गोद में लेके उनका पालन कोशन करें, जब को वो करप्शन के उपर करप्शन करें.